sindh में अल्लाह की तरफ से बरसाई गई रहमत का पानी अब यूँ ज़ाया नहीं होगा, बल्कि डैम बन के शहरियों को फ़ायदा पहुँचाएगा। अस्सलाम वालेकुम, Chaltayphirtay मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ sindh के सबसे बड़े डैम में, यानी कि ज़िला Dadu में, जहाँ पर शुमाल मगरिब में कीरथर पहाड़ियों के सिलसिलों के किनारे पर एक बहुत बड़ा डैम बनने जा रहा है जिसका नाम Nai Gaj Dam है। और इसका काम बड़ी तेज़ी के साथ जारी है। न सिर्फ काम तेज़ी के साथ जारी है बल्कि जदीद किस्म की मशीनरी के इस्तेमाल को यकीनी बनाकर इस डैम की तामीर को वक्त पर मुकम्मल करने के लिए जो है वो जद्दोजहद की जा रही है। इस डैम से कितने लोगों को फ़ायदा होगा, सबसे पहले मैं इसकी बात कर लेता हूँ। ज़िला Dadu के जो रिहायशी हैं, जिसमें सबसे पहले रेगिस्तान की बात करूँगा जो कि कच्छो के नाम से एक इलाका है, वहाँ पर भी जो है इस पूरे इलाके को जो है वो पानी फराहम होगा। ज़िला Dadu में जो कि बड़े परेशान है पानी से, पीने का पानी मयस्सर नहीं, ज़राअत के लिए पानी नहीं, तो उस तमाम को जो जो पानी का जो निज़ाम है उसको बेहतर करने के लिए, पानी की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए यहाँ पर जो है वो एक बहुत बड़ा डैम बनाने बनाने जा रही है कंपनी। और अब मैं आपको थोड़ा सा बात करूँगा इस पूरे डैम को किस तरीके से बनाया जाता है, यहाँ पर कितना काम मुकम्मल हो चुका है, कितना काम बाकी है, कौन कौन से पॉइंट बनाए जा रहे हैं और इस डैम के बनने से कितने लोगों को फ़ायदा होगा। सबसे पहले ये बात करूंगा, Dadu के रिहायशियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उन लोगों के लिए जो है वो पानी की फराहमी अब इंशाअल्लाह मुस्तकबिल में यकीनी होगी। जो लोग हमारे जो किसान भाई हैं जिनको पानी का अक्सर मसला रहता है, उन भाइयों के लिए भी जो है वो एक इसका जो दरपेश एक बहुत बड़ा मसला है वो भी हल होने जा रहा है। अच्छा, इसमें एक चीज़ बड़ी अहम है जिसमें इस पूरे Nai Gaj Dam को बनाने में, इसकी पूरी असर नो तामीर करने में lieutenant general retired Muzammil Hussain जो कि chairmanwapda है, उनका बड़ा अहम किरदार है। क्योंकि उसकी वजह यह है कि इस पूरे डैम का काम पहले रुक गया था और बाद में इसका काम तेज़ हुआ और उसको काम को शुरुआत करने में chairmanwapda lieutenant general retired Muzammil Hussain का बड़ा अहम किरदार है। और वो न सिर्फ आ, सिर्फ उन्होंने ये किरदार अहम अदा किया बल्कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो इसकी अपडेट लेते हैं और इसका फॉलोअप लेते रहते हैं कि काम आखिर कहाँ तक पहुँचा। तो ये chairmanwapda न सिर्फ इस डैम को बनाने में बल्कि दीगर डैम्स में भी और दीगर जितने भी तामीराती जो पाकिस्तान के सबसे बड़े बड़े जो मंसूबे हैं उसके मुतालिक भी काफ़ी संजीदगी इख्तियार करते हैं और उसके काम को शुरुआत करने में अपना बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। Dadu में यानी कि sindh की तारीख में एक बहुत बड़ा डैम जो कि Nai Gaj Dam के नाम से जो है वो बनाया जा रहा है, जैसे कि कीरथर की पहाड़ियों के बिल्कुल सिलसिले इसके किनारे में। अब थोड़ा सा मैं आपको व्यू दिखाता हूँ कि मेरे पीछे आप देखें तवातर और धड़ाधड़ जो है वो मशीनों का काम यहाँ पर चल रहा है। पूरा गैराज यहाँ बना हुआ है, हर एक चीज़ बिल्कुल प्रॉपर अंदाज में की जा रही है और जिस अंदाज में की जा रही है लगता यही है कि ये वक्त पर जो है वो डैम मुकम्मल कर लिया जाएगा। मेरे पीछे अगर आप देखें ये पूरा सिलसिला जो आप देख रहे हैं, ट्रकों का आना जाना लगा हुआ है, मशीनों का लगा हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, रोड की जो सर्विस रोड है वो बनाए जा रहे हैं ताकि मशीनों की आमदोरफ्त का सिलसिला जो है वो जारी रहे। इसके अलावा यहाँ पर कौन लोग हैं जो इस डैम को बना रहे हैं, उनसे बात करते हैं ताकि एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन हमें मिल सके। तो चलिए हमारे साथ। अजी जिस मुकाम पर मैं खड़ा हूँ, जो पानी आप देख रहे हैं बहता हुआ, यहाँ पर जब डैम बन जाएगा तो उसके बाद आपको पानी यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि वजह यह है कि हमने कभी भी, ख़ासकर पाकिस्तान ने पानी को स्टॉक करने का कभी नहीं सोचा। जब भी डैम बनाने की बातें आती हैं तो मनफी असरात जो है वो शुरू हो जाते हैं और फिर डैम बनना जो है वो रुक जाते हैं। मगर ये डैम इतने ज़रूरी है चूँकि आपकी बिजली की जो अहम पैदावार है उसकी सलाहियत को बढ़ाने के लिए इस तरह के डैम होना बड़ा ज़रूरी है। और जैसा कि वज़ीर आज़म Imrankhan पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसने भी इस चीज़ को महसूस किया है कि जी हमारे पाकिस्तान में अब डैम बनना बहुत ज़रूरी है। दस बड़े डैम बनाने की बातें हो रही हैं। दुआ करते हैं कि वो डैम जो है वो पूरे हो जाएँ, वो उसका तामीर का काम शुरू हो और वो काम जो है वो आखिरी मराहिल में पहुँचे। दुनिया जहाँ में डैम बनाए जाते हैं और पानी को जो है वो जितना बारिशें होती हैं उस पानी को रोका जाता है। हमारे यहाँ क्या है, हमने कभी डैम बनाने का सोचा ही नहीं, और जब पानी आता है, जब बारिशें आती हैं तो सारा बहुत सारा पानी आता है, और जब बहुत सारा पानी आता है तो वो सीधा का सीधा सेवरेज की और दीगर जगहों पर जो है उसका उसका उसकी नज़र हो जाता है। हमें ये सोचना होगा कि जो बारिश का पानी आता है उसको स्टॉक भी करना होता है, उसको स्टॉक करने के बाद उन लोगों को पहुंचाना होता है जो लोग बड़े उस चीज़ के लिए बड़े अशद ज़रूरत है। ये पानी अब देखें, ये पानी बड़ी नायाब चीज़ है। दुनिया जहाँ में इस पानी की अहमियत को समझा जाता है और इस पानी को मतलब इसकी पानी की अहमियत को समझते हुए डैम बनाए जाते हैं। बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान में इस तरह के बड़े बड़े काम नहीं हुए, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि कम अज़ कम sindh के अंदर इस तरह का जो Nai Gaj Dam जो बन रहा है ये मुस्तकबिल में इन्हीं लोगों को फ़ायदा देगा। तो आइए मज़ीद आगे चलते हैं।
जी, इस वक्त हम गाज डैम के बिल्कुल टॉप व्यू पर खड़े हुए हैं और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोजेक्ट मैनेजर, इनसे भी बात करते हैं, इनका पूरा नाम जानते हैं। सर, आपका नाम भी बता दीजिएगा, ओहदा भी बताइएगा, और ये जो गाज डैम बनाया जा रहा है, सबसे पहले तो सर मैं एक बड़ा आसान सा सवाल पूछूंगा कि ये इस तरह के डैम बनाने का फ़ायदा क्या होता है?
जी, मेरा पूरा नाम जी अहमद वहीद भट्टी है। मैं एक सिविल इंजीनियर हूँ, यूईटी लाहौर का ग्रेजुएट हूँ और इससे पहले मैं मैंने Mangla dam भी रेज़ किया है। मैं मोहम्मद डैम पर और बादशाह डैम पर भी मेरी कंट्रीब्यूशन है। ये जो डैम्स हैं बेसिकली ये तो स्टोरेज डैम है। इसका बहुत बड़ा जो बेनिफिट होगा वो होगा लोकल लोगों को, क्योंकि इससे पानी से इरिगेशन होगी। तकरीबन अट्ठाईस हज़ार एकड़ एरिया ऐसा है जो ये डैम उसको इरिगेट करेगा और उससे जो क्रॉप की इंटेंसिटी है वो हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा बढ़ जाएगी इस इलाके में। सो point three million acre feet की इसकी लेक है, तो इतनी बड़ी लेक से रिचार्ज भी होगा और वेपरेशन भी होगी और लोगों को बेनिफिट भी होगी।
हम्म, सर, ये भी मैं सवाल करूंगा कि आपकी आप जो ये इतना बड़ा डैम बनाने जा रहे हैं, इसमें एक तो ये पहाड़ी इलाका है, तो क्या आपके पास इतना वसी तजर्बा है कि आप इन पहाड़ियों से गुजरते हुए डैम बनाना, क्योंकि आसान काम तो नहीं है, एक बड़ा इसके लिए तजर्बा चाहिए, लेबर आपके पास अच्छी होनी चाहिए, मशीनें ऐसी होनी चाहिए।
जी, ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में चूँकि डैम्स बहुत कम बने हैं तो इसलिए किसी भी डैम की कंस्ट्रक्शन के लिए राइट रिसोर्स को पाकिस्तान में ढूंढना बड़ा बड़ा मुश्किल है। लेकिन हमारी कंपनी में ये बेनिफिट है कि इस वक्त जो रिसोर्स हमारे पास हैं ये वही लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान के मेजर मेगा प्रोजेक्ट्स किए हैं। जैसे Mangla dam रेजिंग के हमारे पास जो इस वक्त लेबॉर्ट्री में भी लोग हैं वो भी क्वालिफाइड हैं, जिन्होंने जिन्होंने Mangla dam में काम किया, इन्होंने मोहम्मद पे काम किया, जिन्होंने खान की बराज पर काम किया। इसी तरह हमारे पास जो स्पिलवे के कंक्रीट के एक्सपर्ट्स हैं वो भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने बड़े प्रोजेक्टों पर और डैमों पर काम किया हुआ है। इसके अलावा जो मशीनरी है, ये मशीनरी हमारे पास स्पेशलाइज्ड है, बड़ी मशीनरी है। ये आम जो डंपर्स हैं ये वो नहीं है, ये डंपर से बड़े डंपर्स हैं। एक्सकेवेटर्स भी जो हैं they are larger excavators, इनकी कैपेसिटी भी ज़्यादा है। इसी तरह हमारे पास रोलर और डोज़र जो हैं ये लार्जर कैपेसिटी के हैं जो एक मेजर डैम बनाने के लिए ज़रूरत होती है। दूसरा इसके अलावा जो कंक्रीट है उसके लिए हमारे पास batch plants, chillers, ice factories और इसके अलावा ट्रांजिट मिक्सर्स, ये सारा फ्लीट हमारे पास मुकम्मल है और हम पूरी तरह मुतमईन हैं कि जो हमारी कंपनी है वो इस डैम को हैंडल कर सकती है और इससे ये पाकिस्तान की ऐसी कंपनी बन के उभरेगी जो मज़ीद पाकिस्तान को डैमों में सपोर्ट करेगी।
ठीक है सर, देखा जाता है कि जब भी पाकिस्तान में कोई बड़े बड़े मंसूबे बनाए जाते हैं तो वक्त पे वो कंप्लीट नहीं होते, या तो वो गवर्नमेंट उसको पैसा नहीं देती कंपनी को, या फिर ऐसा होता है कंपनी जो है वो बनाने की सकत नहीं रखती और वो शुरू तो करती है और उसको प्रोजेक्ट को पूरा नहीं कर पाती। दूसरा सर सवाल मेरा ये है कि ये जो प्रोजेक्ट शुरू हुआ है, कब शुरू हुआ है और कितने साल में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा?
ये प्रोजेक्ट जो है तीन साल का प्रोजेक्ट है। अट्ठाईस अक्टूबर इक्कीस को ये रिकमेंस हुआ है और ये 24 में ही, सताईस अक्टूबर 24 को ये डिलीवर हम कर देंगे।
हम्म।
और हम कॉन्फिडेंट हैं कि जो मशीनरी हमारे पास मौजूद है, जो मैन पावर हमारे पास मौजूद है, इससे हमें कोई ज़रा बराबर शक नहीं है कि हम इस इस प्रोजेक्ट को टाइम पर इस काम को डिलीवर ना कर सकें।
हम्म। अच्छा सर, आपसे मुलाकात से पहले पहले हमने चूँकि विज़िट भी किया था तो हमने देखा कि जगह जगह पर मशीनें काम कर रही है। मुख्तलिफ मशीनें तो ऐसी थी जो कि हमने कभी कराची में देखी नहीं। इनफैक्ट सोहराब गोठ पे इतनी बड़ी मार्केट है, वहाँ पे भी इस तरह की मशीनें जो है वो हमें देखने को नहीं मिली। एक पूरा गैराज आपने यहाँ पर बनाया हुआ है। इस तरफ अगर देखें तो पूरा कॉन्क्रीट के प्लांट पूरे लगे हुए हैं, इस तरफ भी लगा हुआ है सारे गैराज। जो ख़राब मशीनें होती हैं क्या वो भी यहीं पर ही रिपेयर करते हैं?
जी, ज़्यादातर हम मशीन जो है उसकी रिपेयर को इंडिजिनस ही करते हैं, लोकल ही वर्कशॉप में हम मशीनों को रिपेयर करते हैं ताकि अगर कोई ख़राबी हो फ़ौरन वापस मशीन ठीक हो जाए। बाकी ये जो इधर इस तरफ लेफ़्ट पर आपने इशारा किया, लेफ़्ट के ऊपर हमारी फैसिलिटीज़ हैं जिसमें हमने क्रशर भी अपने लगाए हुए हैं ताकि इस प्रोजेक्ट पर कोई भी डिपेंडेंसी ना हो, हम इंडिपेंडेंट हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वाकई ये जो मशीनें हैं ये नॉर्मल मशीन्स नहीं हैं, इसमें बड़ी एक्सकेवेटर्स हैं, E X four hundred, four fifty हैं, रोलर्स हमारे पास हैवी टन के ट्वेंटी सिक्स टन के रोलर्स हैं हमारे पास जो नॉर्मली बारह टन के होते हैं।
हम्म।
इसी तरह हमारे पास जो कंक्रीट कैपेसिटी है वो इस वक्त टू हंड्रेड टन पर पर आवर से ज़्यादा की है। सो ये बात आपकी ठीक है, डैम का प्रोजेक्ट है और डैम के प्रोजेक्ट के लिए मशीनें भी स्पेशलाइज होती हैं, तो इसलिए ये तमाम मशीनें ऐसी ही हैं जो किसी भी अच्छे डैम को बनाने के लिए होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। सर, इधर सारी पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ हैं। दूसरा ये कि अगर तेज़ बारिश हो जाती है तो उसके लिए मुतबादिल पानी का कोई बंदोबस्त है? ऐसा तो नहीं है कि कहीं बारिश का पानी आए और सीधा सीधा जितना आपने काम किया सारा बहा के ले जाए?
ये इसी आपने देखा होगा कि नीचे दोनों तरफ हम कॉफर डैम बना रहे हैं ताकि जो हमारा किया हुआ काम है वो जब बारिश आएगी और फ्लड आएगा तो उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा।
हम्म।
इसकी मिटिगेशन पहले ही कर ली हुई है।
हम्म।
ये 25 साल रिटर्न पीरियड के लिए हमने कॉफर डैम्स बनाए हुए हैं।
हम्म।
सो वी आर कॉन्फिडेंट कि ये ये कॉफर डैम्स की मौजूदगी में हमारा जो परमानेंट वर्क है वो डिस्टर्ब नहीं होगा।
हम्म, सर इतने मोटे मोटे पहाड़ों को और फिर रास्ता बनाना, क्या रास्ता बनाने के लिए भी कोई आपके पास जदीद टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए जल्दी जल्दी से रास्ता बन जाए?
जी, रास्ता बनाने के लिए चूँकि हमारे पास डोज़र्स हैं, हमारे पास एक बहुत बड़ा फ्लीट है डोज़र्स का, और इसके अलावा हमारे पास ब्लास्टिंग की एक्टिविटी है, तो हम ब्लास्टिंग और डोज़र की कॉम्बिनेशन के ज़रिए सड़कें बना रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो परमानेंट रोड्स के अलावा तकरीबन कोई 50 किलोमीटर की टेम्प्रेरी रोड्स हैं जो विद इन दी प्रोजेक्ट बनाई गई हैं, तो उनको इन्हीं डोज़र से, एक्सकेवेटर्स के ज़रिए और डंपर्स के ज़रिए हम हैंडल करते हैं।
हम्म। सही। अच्छा, कितने किलोमीटर का सर ये पूरी कनाल होगी? कहाँ से इसका एंट्रेंस बनाया जा रहा है जो कि स्पिलवे कहते हैं, ये कहाँ पर होगा? पीछे स्टॉक कहाँ करेंगे पानी और किस तरीके से छोड़ा जाएगा?
ये जहाँ हम खड़े हैं ये सेंटर ऑफ द डैम है।
हम्म।
जो आ, मेरी लेफ़्ट साइड है ये सारा जो है एरिया ये हमारा रिजर्वायर एरिया है जिसमें पानी स्टॉक होगा, और जो हमारा राइट साइड एरिया है ये जो इसको हम कहते हैं डाउन स्ट्रीम।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे बैक मेरे पीछे जो है that is the spillway.
हम्म।
जो इरिगेशन का इनटेक है वो आपके पीछे है, मेरे यानी सामने है।
हम्म। हम्म।
वहाँ से एक एक मेन कनाल निकलेगी, कोई सेवन किलोमीटर लॉन्ग है, और उससे फिर आगे सिक्सटी सेवन किलोमीटर की डिस्ट्रीब्यूटरीज़ हैं जो निकलेंगी।
हम्म। हम्म।
टोटल ये सिक्सटी नाइन किलोमीटर लॉन्ग जो है, अगर हम तमाम कनाल की लेंथ्स को जमा करें तो 69 किलोमीटर्स हैं जो तकरीबन अट्ठाईस हज़ार एकड़ को सैराब करेंगी।
हम्म। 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 सर अच्छा, ड- D Baloch Company जो हम देख रहे हैं अ, ट्रकों के ऊपर नाम लिखा हुआ है, D Baloch Company का क्या मतलब मकसद होता है?
बेसिकली ये जी एक जॉइंट वेंचर है हमारी चार कंपनियों का, जिसमें तीन लोकल कंपनियां हैं और एक चाइनीज़ फर्म है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चूँकि इसके अंदर एक पावर हाउस भी है 4.2 मेगावाट का और स्पिलवेज भी हैं, लेकिन जो लोकल लीड है इसके अंदर वो हमारे जो S M A D B Sardar Mohammad Ashraf D Baloch company है, ये वो, वो उस, उसका वो लोकल लीड है और इसीलिए लोकल लीड होने के नाते ये सारों ने जो रिसोर्स पूलिंग की हुई है, इसको जो एज़ पर एग्रीमेंट किसी एक आदमी ने लीड तो करना था, तो डी बलोच इसको लोकली लीड कर रही है।
हम्म। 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 ठीक है सर, एक आखिरी सवाल मैं करूंगा, अ, जब भी कभी इस तरह के बड़े बड़े मंसूबे बनाए जाते हैं तो कितने घंटे लेबर काम करती हैं, लेबरों की तादाद ज़्यादा होती है या फिर उन्हीं लेबर के ज़रिए जो है वो काम चलाया जाता है घंटों घंटों?
नहीं, ऐसा नहीं है। ये नहीं, लेबर को अगर हमने एक आधा दिन इस्तेमाल करना हो तो वो तो हम बारह चौदह घंटे इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं अदरवाइज़ जब हमने तीन साल में काम करना है तो फिर हमारी कोशिश यही होती है कि लेबर भी उतना ही कंफर्टेबली प्रोड्यूस करेगी जितना वो कर सकती है।
हम्म। हम्म। सही। हम्म। हम्म।
सो इसलिए हम आठ से दस घंटे से ज़्यादा शिफ्ट को हम प्रोलॉन्ग नहीं करते और उसके दरमियान ब्रेक भी देते हैं और हमने यहाँ डॉक्टर भी रखे हुआ है ताकि लोगों को यहीं फैसिलिटी मिल जाए, सारी इनकी मैसिंग फैसिलिटी भी यहीं अवेलेबल है।
हम्म। हम्म।
So we are giving comfort to the people ताकि वो लोग भी अगले दिन उठ के अच्छे तरीके से काम कर सकें।
सर एक आखिरी और सवाल करूंगा, Mangla dam हम सुनते थे, किताबों में पढ़ते थे, Mangla dam, Hub Dam, अब तो Hub Dam, अच्छा ये जो डैम आप बनाने जा रहे हैं ये क्या Mangla dam से भी बड़ा है या उससे छोटा है या Hub Dam से छोटा है, क्या थोड़ा सा कैटेगरी वाइज बता दें।
नहीं, ये मंगला से तो बहुत छोटा डैम है, मंगला तो बहुत बड़ा है इसके मुकाबले में।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान का और क्या एशिया का largest, second largest earth core dam है, हैव ये टाइप वही है, अर्थ कोर डैम है, जैसे मंगला का अर्थ कोर डैम था, ये सेम अर्थ कोर डैम है।
हम्म। हम्म।
और इसके मंगला की लेक से ये लेक बहुत छोटी है, ये सिर्फ पॉइंट थ्री मिलियन एकड़ फिट की लेक है।
हम्म।
जैसे अभी भाषा की जो है वो आठ मिलियन एकड़ लेक मिलियन एकड़ फिट की लेक है, तो उसके मुकाबले में चूँकि यहाँ पानी का ज़ख़ीरा है भी कम, लेकिन ये sindh में इस जगह पर ये बहुत ज़्यादा सैलाब आता है इस एरिए में, जब सैलाब आता है तो बहुत नुकसान पहुंचाता है इस एरिए को।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस डैम के ज़रिए एक तो सैलाब की मिटिगेशन होगी, दूसरा पानी स्टोर हो जाएगा, तीसरा एक थोड़ा सा कंपोनेंट बिजली का भी बनेगा।
हम्म। हम्म। सर इस डैम के हवाले से बातें सुन रहे हैं कि मंछर डैम, जो मंछर झील है उस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी बड़ा कहा था कि जी इसकी आलूदगी ख़त्म करें, तो क्या ये जो डैम है जो मंछर झील के लिए कुछ आलूदगी ख़त्म करने का बाइस बनेगा या नहीं?
सो जी, इसके एक पूरी एक पाइपलाइन है जो यहाँ से ग्रेविटी वाटर मेन हम यहाँ से जिस तरह इरिगेशन की कनाल सिस्टम डाल रहे हैं, इस तरह एक हम पाइप डालेंगे जो जाके लेक को जो रिचार्ज करेगा। ये तकरीबन कोई फिफ्टी नाइन किलोमीटर लॉन्ग जो है यहाँ से पाइप जाएगा जो उस कैनाल को जाके उसमें यहाँ से फ्रेश वाटर इंड्यूस करेगा ताकि उसकी आलूदगी कम हो सके।
हम्म। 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 ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे प्रोजेक्ट डायरेक्टर साहब और इनसे हमने पूरी तफसीली गुफ्तगू की है कि इन्होंने पूरा तफसीली बताया, क्योंकि जो चीज़ मैं आपको बता सकता था वो मैंने बता दिया टूटा फूटा, मगर असल चीज़ जो है वो इन्होंने आपको बताई है। तो आइए मज़ीद आगे चलते हैं।
देखिए, Dadu में गाज डैम की तामीर में कामयाबी ही उसकी असल वजह यह है कि यहाँ पर जितनी मशीनरी इस्तेमाल की जा रही हैं वो सारी की सारी नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से इस्तेमाल में लाई जा रही हैं और यही वजह है कि यहाँ के जो काम है उस काम को मुकम्मल करने में जो है वो आसानी साबित हो रही है। और दूसरा ये कि इस डैम के जो बनने से शहरियों के लिए न सिर्फ आ, मतलब ये सहूलियात मिलेगी शहरियों को, बल्कि रोज़गार के मौक़े भी फराहम हुए हैं। तीन साल तक तकरीबन हज़ारों मुलाजमीन को रोज़गार मिला है, पहिया चला है, जिसकी वजह से तामीराती शोबे में भी तरक्की का जो है वो एक कामयाबी हमें देखने को मिल रही है। और दूसरा ये कि इस तरह के डैम बनने से पाकिस्तान खुशहाल होगा, पाकिस्तान की अवाम खुशहाल होगी। तो Chaltayphirtay से मुझे दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।